तो दोस्तों, कहानी की शुरुआत होती है एक अंधेरे जंगल को दिखाते हुए, जहाँ पर एक बच्चा किसी से डर कर भाग रहा था। यहीं से सीन कट होता है और हमें एक लाल रंग की स्कूल बस दिखाई जाती है, जो इसी जंगल के पास से गुजर रही थी। लेकिन जैसे ही ये बस थोड़ा आगे बढ़ती है तो रास्ते में एक पेड़ के गिरने की वजह से इसे रुकना पड़ता है। पर बच्चों को देरी ना हो इसलिए बस ड्राइवर बस को एक ऐसे रास्ते पर मोड़ देता है जिसके खतरों के बारे में इसे पता नहीं था। बस आगे बढ़ते ही हम उस रास्ते पर कुछ कंकाल पड़े हुए देखते हैं। वहीं बस के बाहर का मौसम भी एकदम बदल गया था। चारों तरफ़ सिर्फ़ कोहरा ही कोहरा नज़र आ रहा था। बस में बैठा एक बच्चा जब बाहर का मौसम देखता है तो वो थोड़ा डर जाता है और फिर एक एक करके सभी बच्चे बस के शीशे से बाहर का नज़ारा देखते हैं और डरने लगते हैं। तभी अचानक बस ड्राइवर की नज़र सामने पड़े एक मरे हुए हिरन पर पड़ती है, जो सड़क के बिल्कुल बीचों बीच पड़ा हुआ था। बस ड्राइवर जल्दी से बस को रोककर उस हिरन को साइड में करने जाता है, लेकिन वो जैसे ही पीछे मुड़ता है, तब एक आदमी आकर जो दिखने में कुछ अजीब सा होता है, वो ड्राइवर के सर पर बंदूक तान देता है और फिर ड्राइवर के पीछे पीछे बस में चढ़ जाता है। साथ ही वो सभी बच्चों को धमकाते हुए उन्हें अपनी सीट पर बैठने के लिए कहता है। सभी बच्चे डर की वजह से उसकी बात मान लेते हैं और तभी एक बच्चा जो कि इसी बस में मौजूद था, उसे याद आता है कि इस आदमी का फ़ोटो उसने न्यूज़पेपर में देखा था और इसके बारे में पढ़ा था कि ये एक सीरियल किलर है जो कुछ दिन पहले ही जेल से भाग आया था। इतना ही नहीं, ये आदमी एक साइको है जो सिर्फ़ टीनेजर्स को ही अपना निशाना बनाता है। तभी वो आदमी बच्चों से कहता है कि अपने अपने फ़ोन बस की खिड़की से बाहर फेंक दो। उसकी बात मानकर सभी बच्चे अपना अपना फ़ोन फेंक देते हैं और ड्राइवर बस चलाने लगता है। लेकिन बस चलाते वक्त ड्राइवर एक और साइन बोर्ड मिस कर देता है, जिस पर लिखा था कि वो एक मिलिट्री के खाली इलाके की तरफ़ बढ़ रहे हैं। आपको बता दें, इस इलाके में सालों पहले रिसर्च का काम किया जाता था, लेकिन अब वहाँ कोई नहीं आता है। वहाँ भी एक सुरंग थी जिसमें बहुत सारी लाइट्स चल रही होती है और इस सुरंग में एंटर करते ही अचानक से बस रुक जाती है और जब बस ड्राइवर बस को चेक करता है तो पता चलता है कि बस का इंजन खराब हो गया है। ये सुनकर किलर को लगता है कि ड्राइवर उसके साथ चालाकी कर रहा है, इसलिए वो एक बच्चे के सिर पर गन तानते हुए ड्राइवर से कहता है कि अगर तुमने बस को मेरे सामने ठीक नहीं किया तो मैं इस बच्चे को मार दूँगा। इसी बीच सुरंग की लाइट भी अचानक से बंद हो जाती है और सभी बच्चे डरने लगते हैं। तभी उन्हें उस अंधेरी सुरंग से डरावनी आवाज़ें आनी शुरू हो जाती है। किलर ड्राइवर से कहता है कि वहाँ जाकर चेक करो कि वहाँ पर क्या है। ड्राइवर भी अपनी टॉर्च लेकर बस से नीचे उतरता है और टॉर्च की रोशनी के साथ आगे बढ़ते हुए उस अंधेरी सुरंग के करीब पहुँच जाता है, जहाँ उसे एक परछाई दिखाई देती है। और जब वो उस परछाई के पास जाकर देखता है तो वहाँ पर एक भयानक मॉन्स्टर होता है, जिसे देखकर ड्राइवर चीखने लगता है और तभी वो मॉन्स्टर उसके चेस्ट पर वार करके उसे मार देता है। बच्चों के साथ वो सीरियल किलर भी ये सब देख रहा था, इसलिए वो जल्दी से बस के अंदर आ जाता है और बच्चों से शांत रहने के लिए कहता है, ताकि वो मॉन्स्टर इन्हें देख ना पाए और ना ही सुन पाए। फिर वो किलर जल्दी से बस स्टार्ट करने की कोशिश करता है, लेकिन यहाँ बस की चाबी नहीं थी। दरअसल वो चाबी ड्राइवर के पास थी, जिसे अब मॉन्स्टर ने मार डाला था।
वो किलर बच्चों से चाबी लाने के लिए कहता है, जिसके बाद एक लड़की डरते हुए ड्राइवर के पास चाबी लेने के लिए जाती है और ड्राइवर की हालत देखकर रोने लगती है। उसे यकीन नहीं हो रहा था कि वो मर चुका है। इसके बाद वो जल्दी से ड्राइवर की पॉकेट से चाबी निकाल लेती है और बस में वापस आ जाती है। उसके आने के बाद सब बच्चे उससे ड्राइवर के बारे में पूछते हैं। तब वो ना में सर हिला देती है, क्योंकि अब वो ज़िंदा नहीं था। ये जानने के बाद सभी बच्चे दुखी हो जाते हैं। अब किलर रेगी नाम के लड़के को बस स्टार्ट करने के लिए कहता है, लेकिन बस तो खराब थी, वो कैसे स्टार्ट होती? बट किलर रेगी से कहता है कि अगर तुमने ये बस स्टार्ट नहीं की तो मैं सभी बच्चों को मार दूँगा। रेगी बाकी बच्चों की तरह डरपोक नहीं था, इसलिए वो बिना डरे उस किलर से बहस करने लगता है और मौका देखते ही एक बच्चा पीछे से किलर को धक्का दे देता है, जिस वजह से किलर नीचे गिर जाता है और रेगी उसके हाथ से बंदूक छीन लेता है और उसके ऊपर बंदूक तान देता है। ये देखकर वो किलर हंसने लगता है और रेगी से कहता है कि तुम मुझे नहीं मार सकते, क्योंकि मारने के लिए तो बहुत हिम्मत चाहिए होती है, जो तुम्हारे अंदर नहीं है। इससे पहले रेगी कुछ कर पाता, इन्हें बस की छत से कुछ आवाज़ सुनाई देती है, जिससे सब थोड़े घबरा जाते हैं और इसी मौके का फ़ायदा उठाकर किलर अपनी बंदूक वापस छीन लेता है। लेकिन बस के ऊपर से लगातार आवाज़ें बढ़ती जाती हैं, जिस वजह से सभी बच्चे डरने लगते हैं और फिर किलर गुस्से में बस से उतरकर चिल्लाने लगता है, जो भी हो मेरे सामने आओ, अंधेरे से बाहर निकलो। किलर अभी ये सब कह ही रहा था कि अचानक मॉन्स्टर उस पर हमला करके उसका सर धड़ से अलग कर देता है। बच्चे देखकर हैरान रह जाते हैं और अब उनकी आँखों के सामने वो भयानक सा मॉन्स्टर था, जिसके एक हाथ में किलर का सर था। बच्चों को समझ में नहीं आता कि अब वो करें तो क्या करें, इसलिए ये लोग अपनी जान बचाने के लिए इसी बस में रुकने का फैसला करते हैं। लेकिन थोड़ी देर के बाद इन्हें बस के बाहर से अजीब अजीब सी आवाज़ें आनी शुरू हो जाती हैं और अचानक से बस का दरवाज़ा खुल जाता है, जिसके बाद बच्चों को बस की सीट पर उसी मॉन्स्टर का हाथ दिखाई देता है। यानी अब मॉन्स्टर बस के अंदर आ चुका था। ये देखकर बच्चे बस के दूसरे दरवाजे से नीचे की तरफ़ भागने लगते हैं, लेकिन दरवाज़ा नहीं खुलता। तभी रेगी के हाथ में मौजूद टॉर्च की रोशनी जैसे ही मॉन्स्टर के चेहरे पर पड़ती है तो वो डरने लगता है और ये देखकर सभी बच्चे समझ जाते हैं कि मॉन्स्टर रोशनी से डरता है। बस इसी बात का फ़ायदा उठाते हुए ये बच्चे रोशनी के ज़रिए मॉन्स्टर को दूर कर देते हैं और जल्दी से बस के दरवाजे से नीचे सड़क पर आ जाते हैं और रोशनी को मॉन्स्टर की तरफ़ रखते हुए ये लोग आगे की तरफ़ भागते हैं और एक बंकर के अंदर पहुँच जाते हैं। इस बंकर के अंदर एक रूम था जिस पर इस पूरी जगह का नक्शा बना हुआ था, जिसे देखकर ये लोग समझ जाते हैं कि ये एक मिलिट्री बेस है और मिलिट्री बेस है तो यहाँ पर लाइट और कंट्रोल पैनल भी हो सकता है। इसलिए बच्चे उस मॉन्स्टर से बचने के लिए कंट्रोल पैनल को चालू करने का फैसला करते हैं ताकि यहाँ की लाइट्स जल जाएँ और मॉन्स्टर इनसे दूर रहे और ये लोग अपने घर वापस जा पाए। इसलिए ये लोग कंट्रोल पैनल को ढूँढने के लिए एक मैप के ज़रिए प्लान बनाते हैं और सोचते हैं कि आखिर वो कंट्रोल पैनल कहाँ हो सकता है।
इसके बाद उन बच्चों में से नोलन और उसकी दोस्त बेस पावर प्लांट को तलाश करने के लिए चले जाते हैं। वहीं जो बच्चे रह जाते हैं वो अपना टाइम पास करने के लिए हँसी मजाक करने लगते हैं। तभी इन्हीं दोस्तों में मौजूद एक लड़की क्वीनी रेगी से कहती है कि उसे वॉशरूम जाना है, लेकिन वो अकेली नहीं जा सकती क्योंकि उसे डर लग रहा था। इसलिए रेगी उसके साथ चला जाता है और बातों ही बातों में उसे परेशान करने लगता है। लेकिन जब क्वीनी उसकी बातों का कोई जवाब नहीं देती तो वो पीछे मुड़कर उसे देखने लगता है। लेकिन अब क्वीनी वहां पे नहीं थी। वो अपने दूसरे दोस्तों को भी बताता है कि क्वीनी गायब हो गई है और फिर सभी मिलकर उसे ढूंढने लगते हैं और आखिरकार उन्हें वो एक जगह मिल जाती है। लेकिन उस वक्त क्वीनी के ऊपर एक मॉन्स्टर सवार था जो उसकी गर्दन पर काट कर उसे खाने ही वाला था। तभी रेगी उस मॉन्स्टर को रोशनी दिखाकर उसे क्वीनी से दूर करने की कोशिश करता है, जबकि उसका दूसरा दोस्त उस मॉन्स्टर के नीचे से क्वीनी को निकालने में कामयाब हो जाता है और फिर वो दोनों रेगी को वहीं छोड़कर भाग जाते हैं। इधर मॉन्स्टर रेगी के हाथ से उस मशाल को पानी में गिरा देता है, जिस वजह से वो बुझ जाती है और वो मॉन्स्टर उस पर हमला करने ही वाला होता है कि उस मॉन्स्टर के मुंह से अजीब सा लिक्विड निकलकर रेगी के चेहरे पर गिर जाता है और फिर मॉन्स्टर रेगी को अपना निवाला बनाने के लिए आगे बढ़ता है, पर तभी अचानक से लाइट आ जाती है, जिस वजह से मॉन्स्टर डरकर रेगी को वहीं छोड़कर भाग जाता है। लाइट आते ही रेगी समझ जाता है कि आखिरकार उसके दोस्तों को जनरेटर मिल गया है। यहाँ नोलन और बेस ने जनरेटर को ढूंढकर उसे ऑन कर दिया था। तभी उन्हें पास में एक कमरा मिलता है जिसमें एक डेड बॉडी पड़ी हुई थी। साथ ही बहुत सारी तस्वीरें और नोट्स भी थे और इन सभी नोट्स में इसी मॉन्स्टर के बारे में जानकारी दी गई थी। इन तस्वीरों और नोट्स को देखने के बाद नोलन को एहसास होता है कि किसी ने इस मॉन्स्टर के ऊपर काफी रिसर्च की है, पर वो इसे मारने में कामयाब नहीं हो पाया। खैर, ये दोनों अब वापस अपने दोस्तों के पास आने लगते हैं, लेकिन तभी इन्हें पीछे से एक अजीब सी परछाई दिखाई देती है और ये दोनों डर कर वहीं रुक जाते हैं। जब ये अपने तीनों दोस्तों को सामने से आता हुआ देखते हैं तो इनका कुछ डर खत्म हो जाता है और फिर ये दोनों खुशी खुशी उनके पास पहुंच जाते हैं। लेकिन जब ये सभी दोस्त क्वीनी की गर्दन पर उस मॉन्स्टर का निशान देखते हैं तो घबरा जाते हैं, क्योंकि वो जख्म बहुत ही गहरा था और उसमें से खून भी निकल रहा था। इसलिए इन सभी दोस्तों को लगता है कि अब क्वीनी भी मॉन्स्टर बन जाएगी। तब एक दोस्त क्वीनी को अपने साथ रखने से मना करता है, लेकिन बाकी दोस्त ऐसा नहीं करते, बल्कि वो क्वीनी का साथ देते हैं। लेकिन उस निशान की वजह से क्वीनी के साथ आगे क्या होने वाला है, इसकी जानकारी पाने के लिए ये सब उसी कमरे में जाते हैं जहां मॉन्स्टर से जुड़े कुछ नोट्स मौजूद थे। अब ये सभी उस कमरे में पहुंचकर वहां पड़े हुए कई नोट्स में से एक नोट को उठाते हैं और उसे पढ़ना शुरू करते हैं। ये एक लड़के की कहानी थी जिसे अपनी बहन के साथ नई नई जगह घूमना बहुत पसंद था और इस तरह ये दोनों भाई बहन एक दिन घूमते घूमते मिलिट्री बेस तक आ गए। लेकिन वो लड़का जिसने ये कहानी लिखी थी वो पीछे रह गया और उसकी बहन मिलिट्री बेस में आगे बढ़ती चली गई, जिसके बाद उस लड़के को अपनी बहन की चीखें सुनाई देने लगी और वो डर कर अपनी बहन को बचाने के बजाय जंगल की तरफ भागने लगा ताकि यहां से बचकर निकल पाए। ये वही सीन है जो हमने कहानी की शुरुआत में देखा था। हालांकि ये लड़का तो बच गया था, लेकिन उसके दिमाग में इस घटना ने अपनी जगह बना ली थी और उसे लगने लगा था कि उसकी वजह से उसकी बहन मारी गई है, इसलिए वो अब उस मॉन्स्टर से अपनी बहन का बदला लेना चाहता था।
जिसके बाद उस लड़के ने कई सालों तक इसी मिलिट्री बेस में रहते हुए उस मॉन्स्टर के बारे में रिसर्च की और एक प्लान बनाया कि किस तरह वो मॉन्स्टर को मार सकता है। यहाँ तक कि उसने मॉन्स्टर को मारने के लिए एक मशीन तक बना ली थी। लेकिन इससे पहले कि वो मॉन्स्टर को मार पाता, मॉन्स्टर को उसके मिलिट्री बेस में होने का पता चल गया और उसने मौका देखते ही उसे मार डाला। इन बच्चों को नोट्स के ज़रिए यह भी पता चल जाता है कि वो मॉन्स्टर जिसका खून चूस लेता है या जिस पर हमला कर देता है, उसे मारकर ही दम लेता है। अब क्योंकि क्वीनी के साथ ऐसा हो चुका था, इसलिए उसकी भी जान जा सकती थी। ये जानने के बाद ये सभी दोस्त मिलकर क्वीनी को बचाने का फैसला करते हैं, लेकिन क्वीनी इन सबको मना करते हुए कहती है कि नहीं, मेरी वजह से कोई भी अपनी जान को खतरे में नहीं डालेगा, पर कोई भी उसकी बात नहीं मानता है और सभी उसे बचाने का वादा करते हैं। इसके बाद ये लोग उस आदमी की बनाई हुई मशीन को कमरे से बाहर लाते हैं और मॉन्स्टर को ट्रैप करने के लिए क्वीनी के खून से भीगे हुए एक कपड़े को मशीन के पास रख देते हैं। साथ ही बेस को मशीन का ट्रिगर ऑन करने को कहते हैं ताकि वो लाइट की रोशनी से उसे मार सके। थोड़ी ही देर में वो मॉन्स्टर खून को सूंघते हुए वहाँ पे आ जाता है, लेकिन ट्रिगर फंस जाता है, जिस वजह से मॉन्स्टर क्वीनी के पास पहुँच जाता है और उस पर हमला करने ही वाला होता है कि तभी रेगी ट्रिगर को ऑन कर देता है, जिस वजह से मॉन्स्टर दूर भाग जाता है और बेस और क्वीनी मिलिट्री बेस से बाहर निकल आते हैं। पर अब भी मॉन्स्टर उनके सामने खड़ा था, लेकिन तभी उसके दोस्त पीछे से आकर मॉन्स्टर को आग लगा देते हैं और मिलिट्री बेस से बाहर आ जाते हैं और इसी के साथ ये movie खत्म हो जाती है। दोस्तों, कैसी लगी इस movie के एक्सप्लेनेशन कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएँ। वीडियो को लाइक और शेयर करके चैनल सब्सक्राइब करें, बेल आइकॉन प्रेस करें, जिससे आने वाली वीडियोस मिस ना हो। मिलते हैं अगली वीडियो में। Till then bye bye, take care.